Hello friends, गेहूं के आटे से बना यह नाश्ता बच्चों से लेकर बड़ों तक सभी को पसंद आता है। तो चलिए रेसिपी बनाने की शुरुआत करते हैं। रेसिपी बनाने के लिए हमें चाहिए 200 ग्राम गेहूं का आटा। इसमें हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच नमक। नमक की मात्रा आप अपने टेस्ट के अनुसार कम या ज़्यादा रख सकते हैं। अब हम डालेंगे इसमें एक छोटा चम्मच अजवाइन का। अजवाइन को दोनों हथेलियों के बीच में इस तरीके से थोड़ा सा क्रश करेंगे, उसके बाद इसमें डालते हैं। नाश्ते को कुरकुरा बनाने के लिए चार चम्मच रिफाइंड तेल डालेंगे। तेल डालने के बाद आटा और तेल इस तरीके से मिक्स कर लेते हैं। अब थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर आटे को हमें गूंथना है। यह आटा हमें मुलायम नहीं बनाना है, थोड़ा सा टाइट बनाना है। जैसे हम पूड़ी का आटा बनाते हैं टाइट, बिल्कुल उसी तरीके से आटे को हमें गूंथना है। इस तरीके से टाइट आटा हमने गूंथ लिया है। अब हम इसको ढक कर रख देते हैं दस मिनट के लिए, ताकि थोड़ा सा आटा फूल जाए और तब तक दूसरी तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पर हमने चार उबले हुए आलू लिए हैं। चार उबले हुए आलू लिए हैं तो इनको हम कद्दूकस कर लेते हैं ताकि इनको मैश करने में आसानी हो, इसमें कोई भी गांठें ना रहें। इस तरीके से आलू को कद्दूकस कर लेते हैं ताकि यह बहुत ही मुलायम हो जाए। आलू को हमने कद्दूकस कर लिया है। इसको थोड़ा सा टेस्टी बनाने के लिए हम भूनेंगे। तो यहाँ पर हमने एक कढ़ाई ली है और इसमें डालेंगे चार चम्मच तेल। कढ़ाई में आलू बहुत ज़्यादा चिपकने लगता है तो हम इस तरीके से कढ़ाई में तेल डालेंगे और जब तेल हल्का गर्म हो जाएगा तो हम इस तेल को सारी कढ़ाई के ऊपर लगा देंगे कलछली से। इस तरीके से जब हम कढ़ाई में तेल को लगा देते हैं तो यह कढ़ाई बिल्कुल नॉन स्टिक का काम करती है। इसमें जब हम आलू भूनेंगे तो बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। तेल गर्म हो गया है तो एक चम्मच इसमें डालेंगे हम सौंफ और जीरा। उसके बाद इसमें डालेंगे फ्रोजन मटर। मटर पहले से बॉयल्ड होता है तो उसको उबालने की ज़रूरत नहीं होती है। तेल में हम इस तरीके से मटर को थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे ताकि यह और ज़्यादा टेस्टी लगने लगे। अगर आपके पास मटर नहीं है तो बिना मटर के भी बना सकते हैं, सिर्फ आपको चाहिए आलू। तो मटर को हमने इस तरीके से भून लिया है। सौंफ और जीरा हमारा जल जाएगा तो उसके लिए हम सबसे पहले इसमें नमक को डाल देते हैं ताकि थोड़ा सा पानी छूटने लगे। एक चम्मच बारीक पिसा हुआ धनिया पाउडर डालेंगे, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच फ्रूट चाट मसाला, एक चम्मच इसमें सौंफ जीरे का पाउडर डालेंगे। अब इन मसालों को कुछ सेकंड के लिए भून लेते हैं। मसाले भुन गए हैं तो इसमें कद्दूकस किया हुआ आलू डाल देते हैं।
दो मिनट आलूओं को हम भूनेंगे तेज़ आंच पर ताकि मसाला आलू अच्छे से मिक्स हो जाए। आलू जब हम इस तरीके से भून कर बनाते हैं नाश्ते को तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। आंच को मध्यम रखेंगे, आलू मसाला को इस तरीके से चलाते हुए भून लेंगे। एक मिनट हमने मसाला आलू भून लिया है। अब इसमें मिलाएंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया पत्ती, साथ में दो हरी मिर्च। धनिया पत्ती और हरी मिर्च डालने के बाद हम इसको एक मिनट और भून लेते हैं। उसके बाद हम इसको अलग बर्तन में निकाल करके ठंडा कर लेंगे। नाश्ते में हम इसी मसाला आलू की स्टफिंग भरते हैं। तो ये हमारा मसाला आलू तैयार हो गया है और हल्का ठंडा भी हो गया है। तो अब हम चलते हैं नाश्ते को भी जल्दी जल्दी से तैयार करते हैं बना करके। तो यहाँ पर हमने लिया है थोड़ा सा आटा और इस तरीके से इसको रोल करेंगे। यह आटा हमने थोड़ा सा टाइट बनाया था, इसलिए हम इसमें ना ही सूखा आटा लगाएंगे और ना ही तेल लगाएंगे। इसको ऐसे ही बेल करके तैयार करेंगे। यह बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है चकले के ऊपर। इसकी हम एक बड़ी सी रोटी बना करके तैयार करेंगे। अगर आप छोटी रोटी बनाना चाहें तो छोटी भी बना सकते हैं। इस तरीके से हमें पतली रोटी बना करके तैयार करनी है, ना ही बहुत ज़्यादा पतली और ना ही ज़्यादा मोटी। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल पारदर्शी बना दें उसके बाद हम इस पर आलू लगाएंगे तो यह फट सकती है, तो इसलिए इसको थोड़ा सा पतला रखेंगे और मोटा तो बिल्कुल नहीं रखना है। ये जो मटर है साबुत, इसको हम इस तरीके से तोड़ देते हैं। मसाला आलू की बिल्कुल पतली लेयर हम इस पर लगाएंगे, ज़्यादा मोटा नहीं लगाना है, थोड़ा सा पतला ही लगाएंगे। इस तरीके से रोटी के ऊपर पूरे आलू को हमें फैला देना है, एक पतली लेयर जैसी बना देनी है। सारी रोटी के ऊपर आलू को अच्छे से फैलाएंगे। उसके बाद यहाँ से इसको रोल कर लेंगे। इसको हमें टाइट लपेटना है। इस तरीके से हम इसको रोल कर लेते हैं। यहाँ का जो भाग है इस पर हम थोड़ा सा पानी लगा देते हैं ताकि यह अच्छे से चिपक जाए। तो इस तरीके से थोड़ा सा पानी लगाएंगे और यहाँ से इसको चिपका देते हैं इस तरीके से। इस तरीके से हमें रोटी बेल करके नाश्ते को तैयार करना है। तो एक रोल हमने बना लिया है। अब हम इसी तरीके से दूसरा भी फटाफट बना लेते हैं। फिर से हमने एक बड़ी सी रोटी बनाई है और उसके ऊपर इस तरीके से पतली लेयर आलू की लगा देते हैं और इसको यहाँ से लपेटते हुए टाइट रोल बना लेते हैं। पानी लगा देते हैं ताकि अच्छे से चिपक जाए। तो हमारे दो रोल बन करके तैयार हो गए हैं, बाकी का हम बाद में बनाएंगे। इसको इस तरीके से कट कर लेंगे यहाँ से। आप जितने छोटे बड़े पीस बनाना चाहते हैं उस तरीके से बना सकते हैं। बहुत ज़्यादा मोटे पीस नहीं बनाएंगे, नहीं तो पकाने में दिक्कत हो सकती है। तो इस तरीके से ना ही मोटे हैं और ना ही ज़्यादा पतले हैं, इस तरीके से पीस बनाना है। कटे हुए पीस को इस तरीके से हथेली से दबा करके थोड़ा सा फैला देते हैं, पेड़े जैसे बन जाते हैं और बहुत ही अच्छा लगता है इनका डिज़ाइन देखने में। तो हमने दोनों रोल इस तरीके से कट किए हैं और इस तरीके से पेड़े जैसे बना लिए हैं।
दोनों रोल का हमारा नाश्ता बन करके तैयार हो गया है। अब हम इनको फ्राई कर लेते हैं जल्दी से। फ्राई करने से पहले हम एक पतला घोल बनाएंगे गेहूं के आटे का। तो यहाँ पर हमने पाँच चम्मच गेहूं का आटा लिया है, थोड़ा सा हल्दी पाउडर और नमक डालेंगे, बिल्कुल आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। तो तीखा आप अपनी पसंद के अनुसार कम या ज़्यादा रख सकते हैं। थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और इसका एक पतला घोल बनाएंगे। पानी डालने के बाद गेहूं के आटे को अच्छे से फेंटना है चम्मच से, ताकि इसमें एक भी गांठें ना रहें। यह ना ही ज़्यादा पतला है और ना गाढ़ा है। इस तरीके से हमें एक घोल बनाना है गेहूं के आटे का। इधर कढ़ाई में तेल भी गर्म हो गया है, तो हम चलते हैं इनको फ्राई कर लेते हैं। गेहूं के आटे से बने हुए घोल में इस तरीके से नाश्ते को डिप करते हैं और एक एक कढ़ाई में हम इस तरीके से डाल देते हैं। एक बार में जितना आएगा उतना हमको डालना है। तेल एक बार अच्छे से गर्म हो जाए तभी हम नाश्ते को इसमें डालेंगे। आंच को फुल रखेंगे। जब यह एक तरफ से फ्राई हो जाती हैं और इस तरीके से जब हम इनको पलट कर दूसरी साइड फ्राई करते हैं तब आंच को हम मध्यम कर देते हैं, क्योंकि इसमें होती हैं कई सारी लेयर, हम इनको लपेट कर बनाते हैं तो इसमें कई सारी आटे की लेयर बन जाती हैं। तो यह अंदर बाहर दोनों तरफ से बढ़िया क्रिस्पी हो जाएं उसके लिए मध्यम आंच पर इनको बाद में फ्राई करेंगे। जब इनको हम एक साइड से पका लेते हैं, दूसरी साइड पलटते हैं तो आंच को मध्यम करके इनको फ्राई करेंगे ताकि यह बढ़िया क्रिस्पी फ्राई हो जाएं। इस तरीके से हमें नाश्ते को फ्राई करना है। फ्राई नाश्ते को एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो लीजिए फ्रेंड, गेहूं के आटे से बहुत ही टेस्टी लाजवाब नाश्ता बन करके तैयार हो जाता है। बच्चे बड़े इसे हर कोई पसंद करता है। रेसिपी अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। मिलते हैं आपको नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।